हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Knowledge hub में। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए ताकि हमारी नई से नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Jammu Kashmir public service commission द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था। अब नोटिफिकेशन क्या है वो भी बता देते हैं आपको। तो वैकेंट पोस्ट्स हैं, खाली पोस्ट हैं Lecturers की, तो कहाँ पर हैं friends? Government medical college Jammu और Srinagar, यानी कि जीएमसी में, ठीक है। और इसके जो एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स हैं उनमें vaccancies हैं और Super Speciality hospital Jammu और Srinagar में vaccancies हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं प्लीज़ अप्लाई कर लीजिए टाइम से। तो टाइम की बात करें तो आपकी जो फॉर्म जो है <coughs> 20 दिसंबर से आपका देख सकते हैं आप स्टार्टिंग डेट है, 20 दिसंबर से फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएगा। 19 जनवरी 2022 को इसकी लास्ट डेट हो जाएगी। एज लिमिट की बात करें तो 1 जनवरी 2021 से जो है आपकी एज लिमिट प्रेफर करी जाएगी। और कुछ एडिट ऑप्शंस भी हैं, ये बाद में फॉर्म फिल होने के बाद अगर आपका फॉर्म गलत फिल हो जाता है तो आपको टाइम मिलेगा अपना फॉर्म सुधारने का, गलती सुधारने का, फॉर्म फिल आप दोबारा से अच्छे से कर पाएंगे, एडिट कर पाएंगे अपने फॉर्म को, ठीक है। बात करें डिटेल्स की तो चलिए डिटेल्स कैटेगरी वाइज जान लेते हैं क्या क्या है। <coughs> पहले हम देखते हैं lecturer government medical college Srinagar की सुपर स्पेशलिटी, ठीक है। तो इसमें मेडिकल ऑन्कोलॉजी ओपन मेरिट में एक ही है, तो टोटल भी एक ही है, इसकी एक एक पोस्ट ही है इसकी ओपन मेरिट में। नेफ्रोलॉजी की है एक ही है, वो भी ओपन मेरिट में है। यूरोलॉजी की वो भी एक ही है। तो उसके बाद आते हैं, बात करते हैं लेक्चरर की in government medical college Jammu super speciality. तो इसमें दो दो vaccancies हैं, कुछ में एक है। तो कार्डियोलॉजी की जो है वो एक ओपन मेरिट में निकाली गई है और एक आरबी में, तो इसकी दो पोस्ट हैं। और कार्डियो थोरेसिक सर्जरी की एक ओपन मेरिट में, एक आरबीए में, इसके भी दो है। और न्यूरो सर्जरी की सिर्फ ओपन मेरिट में निकाली गई है तो एक है, ठीक है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी। अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, इतना तो बनता ही है ना। तो lecturer government medical college Srinagar की बात करते हैं हम। तो इसमें एनेस्थीसियोलॉजी की चार पोस्ट हैं टोटल, दो हैं ओपन मेरिट की, एक रहेगी आपकी आरबीए की, एक रहेगी एससी की, ठीक है। ईएनटी की एक ही है ओपन मेरिट में, फॉर फॉरेंसिक मेडिसिन की भी एक ही है ओपन मेरिट में, मेडिसिन की एक ओपन मेरिट में है, एक आरबीए में है और एक जो है आपकी वो है एससी कैटेगरी में, ठीक है। आगे गायनी और ऑप्स ऑप्स की बात करें तो एक ओपन मेरिट में है, एक आरबीए में है। उसके बाद ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करें तो एक ओपन मेरिट में, एक आरबी में। ऑर्थोपेडियाट्रिक्स की बात करें तो इसमें एक ओपन मेरिट, एक आरबी। पेडियाट्रिक्स की बात करें ओपन मेरिट में एक ही वैकेंसी है। रेडियो डायग्नोसिस की बात करें तो एक ही है ओपन मेरिट में। रेडियोथेरेपी की बात करें एक ओपन मेरिट में, एक आरबीए में, एक एससी में। सर्जरी की बात करें एक ओपन मेरिट में और एक आरबीए में है। तो lecturer in government medical college Jammu की बात करें तो एनेस्थीसिया तीन वैकेंसीज ओपन मेरिट में, एक है आरबीए में, एक रहेगी आपकी एससी में और एक एसटी में है। और ब्लड बैंक की एक ही है ओपन मेरिट में। ऑब्स और गायनी की बात करें तो छः ओपन मेरिट में, एक आरबी में, एक एससी में, एक एसटी में और एक जो है आपकी आई A L C I B में, ठीक है। तो उसके बाद चलते हैं आगे, एक इसमें वो भी है ई डब्ल्यू एस की भी है। अच्छा फ्रेंड्स, उसके बाद ऑप्थेल्मोलॉजी की बात करें एक ही ओपन मेरिट में। सर्जरी की बात करें एक ओपन मेरिट में, एक आरबी में। एस एन पी एम की बात करें एक ओपन मेरिट में, एक आरबी में और एक एस सी में। और रेडियो डायग्नोसिस की बात करें एक ओपन मेरिट में और एक आरबी में। ई एन टी की बात करें तो ओपन मेरिट में ही है। तो डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट की बात करें तो एक ही है, वो भी ओपन मेरिट में। और एम आर ओ ऑफिसर, जो ऑफिसर होता है ना, एम आर एम आर ओ बोलते हैं जिसको, वो मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर, तो उसकी भी एक, उसके दो हैं, सॉरी दो ही हैं उसकी, उसकी एक ओपन मेरिट में है और एक आर बी ए में है। तो टोटल कुल मिला के साठ वैकेंसीज हैं फ्रेंड्स। तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो एनेस्थीसिया के लिए आपको क्या क्या चाहिए, एम डी एम एस चाहिए एनेस्थीसियोलॉजी की, D F A C S चाहिए speciality, board of anaesthesiology U S A और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन। तो ये रहेगा। एक्सपीरियंस भी आपका यहाँ पे अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको प्रेफर करा जाएगा। ई एन टी के लिए एम एस वगैरह आप देख सकते हैं यहाँ से डिटेल्स। और फोरेंसिक मेडिसिन की एम डी वगैरह चाहिए तो ये भी आप देख सकते हैं। और आगे मेडिसिन की बात करें, इसमें भी M D, M R C P, F R C P वगैरह बहुत कुछ चाहिए, इसमें भी आप देख लीजिए अपने हिसाब से। और गायनी वगैरह की भी M D, M S, M O, M R C O, M D, M S वगैरह वगैरह सब कुछ है। ऑप्थेल्मोलॉजी की भी एम एस वगैरह जो है, एफ आर सी एस भी है। अब आगे ऑर्थोपेडिक्स की और M D, M D, M S, और ये आप देख लीजिए अपने हिसाब से। बहुत सारी वैकेंसीज हैं, सिक्सटी वैकेंसीज हैं और अलग अलग वैकेंसीज़ के हिसाब से, अलग अलग पोस्ट के हिसाब से अलग अलग एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस हैं। और ब्लड बैंक के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए आपको, पैथोलॉजी में, हेमेटोलॉजी में एमडी, ठीक है। आगे आप देख लीजिए।
ये आप आप नोटिफिकेशन ये जो है ना हम अपने telegram channel में पोस्ट कर देंगे, आप डायरेक्ट वहीं से देख सकते हैं, नहीं तो आप ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर लीजिए। एज लिमिट की बात करें, ओपन मेरिट की forty, R B A, S C, S T, L C, I B, E W S की फोर्टी थ्री और इन सर्विस की फोर्टी फाइव। तो फ्रेंड्स ये थी आज की नोटिफिकेशन। कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.